तो चैप्टर हमारा चल रहा था फाइनेंशियल मैनेजमेंट का क्या मतलब बताया था हमने कि भई फाइनेंस को आप किस तरीके से अरेंज करोगे, यूस करोगे, डिस्ट्रिब्यूट करोगे, ये सारी चीज़ों हमने लास लेक्चर में डिसकस करी थी आज हम इसका next topic पढ़ने जा रहे हैं, जो कि है financial decision, यानि कि finance से related, जो आप decisions लेते हूं, क्या क्या decision लेते हो, वो सब कुछ financial decision में आता है तो financial decision में आप three types के decision लेते हो, financing decision, financing decision का मतलब है कि जो finance है, जो fund है, वो कहां से आएगा, कहां से अरेंज किया जाए Second बात है investment decision कि अब जो fund arrange हो गया है जो पैसा आपके पास आगया है उसको आप कहां invest करोगे और फिर third चीज है dividend decision याने कि कि अब आपके पास जो residual income बची है आपके पास profit आगया income आगई तो जो residual income को आप किस तरीके से distribute करोगे उसका क्या treatment करोगे इस तरीके के different decisions लिये जाते हैं financial decision के अंदर तो चलिए start करते हैं financing decision में दो तरीके के decision है financing decision का क्या मतलब बताए कि पैसा कहां से आना है तो दो तरीके हैं इसके debt या equity debt का मतलब क्या है उधार किसी से loan ले लो debenture issue कर दो debenture आपका debt होता है कि नहीं होता है तो loan ले लो debenture issue कर दो तो या तो debt उधार ले लो या फिर equity equity यानि कि खुद का जो हो जो खुद equity shareholders ने पैसा लगाया हो जो खुद owners का पैसा हो ठीक है तो या तो आप debt से ले लो arrange कर लो fund या फिर आपके पास अगर equity है तो बहुती अच्छी बात है ठीक है second चीज है investment decision investment decision का मतलब है कि अब जो fund आपका arrange हो गया या आपको कैसे utilize करना है कहां यह use होगा तो capital budgeting में आप करेंगे capital budgeting का क्या मतलब है कि आप एक साथ किसी capital investment में पैसा खर्च करने वाले हैं जैसे कि आपने कोई land ले ली, building ले ली, नई company खुलवा दी या फिर कोई capital asset ले ली या machinery ले ली इस तरीके के आपको कोई capital budgeting करनी है या फिर आपको working capital चलाना है आपकी जितनी liabilities वगेरा थी, वो सब आपने, जितना भी आपका due था, liability थी, सारी आपने pay off कर दी, सब कुछ हो गया अब जो residual income बची है, जो अब ऐसी income बची है, कि हाँ, ये अब हम इसे अपना कह सकते हैं एसी जो income बची है, उसका क्या करेंगे आप, तो वो चीज़ आप dividend decision के अंदर देखते हैं पहली चीज़ या तो आप profit की तरह equity shareholders खुद रख लें equity shareholders क्या करते हैं, extra जो residual income बचती है, वो as a profit खुद रख लेते हैं अपने dividend को तो उनका कोई fixed amount तो होता नहीं, dividend का कोई fixed percentage तो होता नहीं, जितना बचता है वो रख लेते हैं तो वो profit की तरह extra income को रख लें, या फिर retained earning कर लें, retained earning का क्या मतलब होता है कि जितना भी some extra आया, उसको set aside कर दिया, अलग कर दिया, या हमारी किसी future contingency में काम आएगा या तो किसी planned चीज में कि हाँ आगे हमें जाके company को grow करना है, नई outlet लेनी है, इस तरीके से अगर कुछ आपने planned कर रखा है, तो कर दिया या फिर आपने ऐसी कर दिया कि किसी contingency में काम आएगा, तो दो तरीके हैं कि या तो as a profit रख लें equity shareholders, या फिर retained earning कर दें ठीक है, तो सबसे पहला decision था financing decision, financing decision में क्या बताया था, कि कहां से पैसा range होगा ये सोचते हैं, तो दो तरीके होते हैं, debt और equity, debt हम कह सकते हैं कि जो उधार का होता है, और borrowed fund जिसे हम कह सकते हैं, और equity का मतलब है अपना, खुद का, यानि कि owner's fund, तो owner's fund में क्या आजाता है, shares आ जाते हैं, preference shares, equity shares, और उसमें debt में क्या आ जाता है, debentures आ जाते हैं, loan आ जाते हैं, ऐसे चीज़े आती हैं, अब factors क्या होते हैं, जो इस decision को affect करते हैं, कि whether to take equity और whether to take debt, तो मतलब कहां से fund raise करना है, इसको क्या factors affect करते हैं, ये देखते हैं, तो first is cost, जिसकी cost जादा होगी वो नहीं, लेंगे, जिसकी cost कम होगी, वो लेंगे, ठीक है, तो cost बहुत एक heavy factor है, कि किसको लेने में, acquire करने में जादा cost लग रही है, interest कितना देना पड़ रहा है, क्या चीज़, ये सारी चीज़ आप compare करेंगे, तो जिसमें भी cost कम लग रही होगी, वो आप opt करेंगे, then risk risk, risk क्या होता है, borrowed fund में जादा risk होता है, कि in case अगर आपकी company की financial position उतनी sound नहीं रहती आगे जाके, और आप वापस नहीं कर पाए, तो क्या होगा, कि बहुत problems आ जाएंगे, आपने कुछ mortgage पर रख रखा होगा, तो वो चला जाएगा, इस तरीके से बहुत सारी चीज़ हो सक थि एंग, तो risk जो रहता है, वो borrowed fund में comparatively जादा रहता है, और owners fund में comparatively कम रहता है, तो cash flow position का मतलब है कि company के अंदर cash कितना आ रहा है और जा रहा है, तो cash काics cash flow हो तो अगर organization में cash flow position बहुत अच्छा है, छीक है, जादए जादा पैसा आता है, बहूत अच्छा cash flow position है, जो cash cash का inflow है वो बहुत जादा अच्छा है अगर तो फिर क्या होता है कि आप तब borrowed fund ले सकते हो क्योंकि तब आप उसका interest दे पाओगे लेकिन अगर आप नहीं अगर आपके company का cash flow position अच्छी नहीं है तो फिर आप कैसे मतलब लोगे क्योंकि आपको तो timely interest देना ही होता है देना ही देना होता है यह तो आप कंपल्शन होता है तो इनकेस अगर आपका cash flow position अच्छी नहीं है तो फिर आप borrowed fund को मत opt करिए then control consideration, control consideration का मतलब है कि अगर क्या होता है कि borrowed fund में सिर्फ जो वो होता है जिनसे भी आप borrow करते हो वो आपकी सिर्फ creators रहते हैं ठीक है लेकिन owners fund में क्या होता है कि आप share देते हो तो आप ownership right देते हो ownership right देने के साथ आप control भी देते हो थोड़ा तो अगर आप चाते हो कि आपका जो control है organization में वो बिल्कुल भी dilute ना हो जितना आपका है वो उतना ही रहे बिल्कुल तो आप borrowed fund को opt करिए क्योंकि वहाँ पर आपको अपने control के साथ sacrifice करने की कोई जरूरत नहीं पड़ती है आप external source से पैसा लेंगे और वापस कर देंगे लेकिन equity अगर आप equity चूस करते हैं तो वहाँ पर आपको अपना control dilute करना पड़ जाता है next is flotation cost flotation cost का मतलब होता है कि किसी भी debt या equity या फिर जो भी चीज़ है आप उसको acquire करने के time पर कितना आपको cost pay करनी पड़ रही है जैसे आपका भई आपका broker होगा broker आपकी shares बिकवाएगा यह debenture बिकवाएगा तो उसका commission तो brokerage हो गया और underwriting commission होगए तो इस तरीके के different commission आपको अगर pay करने पड़ रहे हैं तो आप ये check करोगे कि किसमें वो कम करना पड़ रहा है तो flotation cost जिसमें भी कम आ रही हो आप उस source को opt करोगे then next is fixed operating cost fixed operating cost का मतलब है कि एक organization में जो fixed cost होती है न कि day to day expenses जो होते हैं वो कितने हैं अगर एक organization में fixed operating cost कि इतना खर्चा तो एक दिन में होना ही होना है अगर वो बहुत जादा है तो फिर आप borrowed fund को opt मत करिए क्योंकि वहाँ पर आपको interest बहुत regularly pay करना पड़ेगा और आप शायद इतना regularly interest पे नहीं कर पाऊगे अगर आपकी flotation cost sorry operating cost बहुत हाई है तो तो इसलिए उस time पर आप equity की तरफ जाएए तो जादा better है then state of capital market capital market की state क्या होती है कि capital market में क्या चल रहा है अगर boom period चल रहा है तो जातर लोग आपकी share खरीदने को तयार हो जाएंगे ला कि अपना पैसा risk नहीं करना चाहता है कोई भी अपना पैसा ना invest ही नहीं करना चाहता है तो तब लोग debenture लेने को तो तयार हो जाते हैं लेकिन shares लेने को तयार नहीं होते तो recession के time पे borrowed fund लेना एक तरीके से मजबूरी हो जाती है और boom period के time पे तो आप equity fund ले सकते हो owners fund जो ह को इन्वेसमेंट डिसीज़न में क्या होता है कि अब जो हमने fund अरेंज कर लिया है इस fund को हम कहां utilize करें कहां invest करें तो अभी हमने थोड़ी देर पहले भी देखा कि हमने 2 तरीके से कर सकते हैं तो working capital में कर सकते हैं या capital budgeting में capital budgeting क्या होती है कि capital assets खरीदना यानि कि capital expenditure incur करने को आप capital budgeting क्या सकते हो या फिर आप working capital में खर्च करो यानि कि आपकी organization की कुछ day to day requirements होगी तो आप उस तरीके से working capital में खर्च कर सकते हो तो अच्छा working capital के बारे में बात करें तो working capital क्या होता है कि आपके organization के day to day requirements को meet out करने के लिए जो आपको fund की जरुवत होती है वो working capital होता है ठीक है तो working capital को निकालना कोई बहुत बड़ा issue नहीं है ये बस आपका current assets और current liability के बीच का difference होता है current assets में से आप current liability minus कर दीजा और आपका working capital आजाएगा तो इसमें हमें बहुत जादा deep में कुछ नहीं पढ़ना था इतना जादा deep में पढ़ने के लिए इसमें कुछ है भी नहीं इसलिए यहाँ पर इतनी problem नहीं आती है decision लेने में कि working capital में हम कहां खर्च करें कैसे करें कैसे decision लें क्योंकि वह तो जितनी cost में पर incur होनी है उतनी होनी है वह वाली बात एक अलग है जादा जैसे suppose करिए कि अगर आपका आपकी जो organization की policy है वो है credit sale की policy है तो आपने सामान बेच दिया और पैसा आपको उसका बाद में आ रहा है तो तब आपको जादा अपने पास working capital रखना होगा क्यों क्योंकि आपने सामान बेच दिया उसका पैसा बाद में आएगा इतनी जल्दी तो नहीं आने वाला तब तक तो आपको खर्चा चलाना है तो उस case में आपको क्या करना पड़ेगा जादा working capital की जरूरत है अगर आपका भाई पूरा जल्दी जल्दी सिर्फ पूरा cash पे लेते हो तो आपका जल्दी जल्दी cash inflow होता रहेगा तो तब आपको इतना ज्यादा working capital एकटा करने की जरूरत नहीं है उसी तरीके से supplier अगर आपके credit पर आपको दे देते हैं तब भी आपको इतना ज्यादा working capital एकटा करने की जरूरत नहीं है और अगर नहीं देते हैं तो फिर आपको जरूरत पड़ेगी तो इस तरीके से different decisions हो सकते हैं लेकि कि जब आपको ही capital expenditure करते हो तो वो capital budgeting कहलाती है capital budget तो investment decision जो हम पढ़ेंगे न वो capital budgeting के according ही पढ़ेंगे इसमें हमें अभी हमने वाली बात बताई कि capital budgeting में न जब भी आपको नाम मिले investment decision में capital तो यहां पर capital asset से आप relate कर दीजेगा अपने आप यहां पर वो वाला capital नहीं है जो हमने 11-11 में पढ़ा था वो नहीं है capital आप अपने आप land, building, machinery, assets से relate कर दीजेगा ठीक है तो capital budgeting का मतलब क्या asset खरीदना तो asset दोन हो सकते हैं current भी हो सकते हैं fixed भी हो सकते हैं तो कौन सा asset खरीदना है कौन सा नहीं खरीदना है कैसे खरीदना है कैसे नहीं खरीदना है ये सारा जो decision लेते हैं हम वो investment decision में लेते हैं तो अब next हमारी चीज़ है कि factors affecting factors affecting investment decision कि आप capital budgeting में कहां खर्च करो और कहां नहीं करो इसको क्या factors effect करते हैं तो पहली बात है cash flow of the project cash flow कैसा है project का अगर आप किसी project में invest करना चाह रहे हो आप कोई नया business कोलना चाह रहे हो और उस business में आप invest करना चाह रहे हो तो पहले आप ये देखोगे analyze करोगे पूरा कि इस business से ये जो मैं investment कर रहा हूं ये जो project में मैं investment कर रहा हूं क्या इस से मुझे regular cash flow आएगा क्योंकि मुझे भई अपनी organization के day-to-day requirements meet out करनी है न तो उसके लिए मुझे regular cash inflow की ज़रूरत है जब आप heavy amount डाल रहे हो तो आप return भी तो चाहोगे तो आप ये देखोगे कि cash inflow कितना है अगर बहुत अच्छा है तो तो बहुत सही है वहाँ पर invest करना अगर नहीं है तो फिर वहाँ पर invest आप इतना साधा नहीं करिए क्योंकि फिर आप अपनी day-to-day requirements कैसे पूरी करोगे अगर जल्दी-जल्दी cash inflow नहीं आएगा तो second चीज है return on investment return on investment का मतलब है कि जो भी project में आपने इन्वेस्ट किया है उस project में आपको कितना return मिल रहा है किस हिसाब से return मिल रहा है अगर return अच्छा मिल रहा है तो आप invest करो नहीं मिल रहा तो आप मत invest करो then risk involved किस में कितनी risk है जरूरी थोड़ी है कि आपको हमेशा return मिली जाए अगर आपने बही किसी capital budgeting में इन्वेस्ट कर दिया आपने कोई बहुत भारी asset ले लिया कोई land ले ली कोई building ले ली नया business को दिया कुछ भी करा अब वहाँ से आपको return नहीं आ रहा suppose तो क्या हुआ आपका पैसा block हो जाएगा नहीं हो जाएगा तो ये तो आपके fund का wasted हो जाएगा तो रिस्क भी बहुत जादे involved होती है तो जिसमें कम रिस्क को आप वहाँ invest करो next है investment criteria investment criteria का मतलब है कि आप जिस भी type का business start कर रहे हैं या जो भी आप asset ले रहे हैं तो वहाँ पर आपको जो चीजों की ज़रत पड़ेगी वहाँ पर available है या नहीं है आपने suppose करिये कोई नया business खोला है किसी एक जगा पे तो आप देखोगे कि वहाँ पर labor मिल जाएगी आसानी से या नहीं technology है के नहीं है क्या है क्या नहीं तो सारी चीज़े आप पूरी तरीके से analyze करोगे फिर आप वहाँ पर invest करोगे तो यह तो factors affecting थे दूसरी चीज़े importance importance का क्या मतलब है कि capital budgeting आप carefully करो क्या importance है capital budgeting की जो आप capital budgeting carefully करो investment decision carefully करो तो वो हम देखेंगे तो first is long term growth capital budgeting या फिर investment decision से हमारी long term growth होती है अगर कोई भी आप asset खरीदते हो तो वो आपको future में जाके बहुत profit देने वाला है तो इससे क्या होगा कि आपकी growth होगी तो इसलिए आप आज जो भी decision करोगे वो आपका future decide करेगा इसलिए आपको बहुत जादा carefully decision लेना है then huge fund involved तो capital budgeting में huge fund होता है huge fund involved होता है तो जहां भी इतना सारा पैसा involved है क्या आप वहाँ पे risk लेना चाहोगे क्या आप वहाँ पे ऐसा कुछ करोगे risk involved risk बहुत जादा जितना बड़ा project उतनी risk जितना huge investment उतनी risk कि भाई कल को इससे उतना return आया या नहीं आया तो then irreversible decision irreversible यानि कि एक बार आप asset खरीद लेते हो किसी चीज में invest कर देते हो तो वो उतनी आसानी से आप वापस नहीं कर सकते आप सोचो कि अगर मैंने एक asset खरीद लिया आप मैंसे बेच दूँ तो फिर यह सब क्या है कि आप decision अगर reverse करना जाओगे अगर बाद में आपको पता चला कि अभी यहां से तो इतना profit नहीं हो रहा तो मैं decision reverse कर दूँ तो इस तरीके कि अगर आप चीज़े करने जाओगे तो कुछ नहीं ultimately आपको नुकसाने इससे wastage of resources होगा और बहुत पैसो का नुकसान होगा इसलिए irreversible decisions होते हैं इतनी easily reverse नहीं हो जाते हैं यह decision third and last type of decision है हमारा dividend decision dividend decision में क्या होता है कि जो हमारी profit अब earn हुआ न उस profit को आप किस तरीके से distribute करोगे आप उसको as a profit खुद रख लोगे यानि कि dividend की तरह दे दोगे shareholders को या फिर आप set aside कर दोगे कुछ amount future contingency को meet out करने के लिए जिसको आप retained earning कहते हो कि हो सकता है आपका आगे कोई project आ रहा हो आपको आगे किसी capital investment की जरूरत हो तो इसलिए आप retained earning अलग कर सकते हो या फिर आप उस profit को as a dividend बाट सकते हो तो भई profit मतलब as a dividend बाटें profit को या फिर retained earning कर लें क्या करें अगर dividend दे रहे हैं तो high rate रखें dividend का या low rate रखें इसको ये factors effect करते हैं तो first factor is earning earning का मतलब होता है कि अगर आप ज़्यादा कमा रहे हो आपकी organization की ज़्यादा earning है तो आप high rate of dividend दे सकते हो लेकिन आपकी organization की earning अगर उतनी है ही नहीं तो फिर आप low rate of dividend देते हो then stability of earning stability of earning का मतलब है कि आपको पता हो कि हाँ आपका जो profit है जो income है वो अच्छी खासी आ ही जाएगी तब तो आप कोई high rate of dividend declare करो अगर आपको पता ही नहीं है अगर आपको surety ही नहीं कि अगले साल तक आपका अच्छा amount आ जाएगा अच्छा profit आ जाएगा तो आप declare कैसे करोगे आपको इसी साल declare करना होता है अगले साल का dividend कि इतने percent का dividend मैं अगले साल दूँगा तो अगले साल उतनी earning होनी चाहिए उस dividend को देने के लिए अगर उतनी earning नहीं हो पाई तो आप declare ही नहीं कर पाओगे इस तरीके से then cash flow position cash flow position का मतलब है कि dividend जो आप देते हो तो वो company से outflow होता है outflow होता है cash का तो outflow होने के लिए cash का inflow होना भी तो ज़रूरी है तो अगर cash flow position ऐसी है कि cash का inflow बहुत अच्छा है तो आप outflow जादा अच्छा कर सकते हैं कि आप dividend जादत दे सकते हैं लेकिन अगर आपका cash का inflow इतना अच्छा नहीं है तो आप dividend का rate जो है वो low ही रखेंगे then growth opportunity growth opportunity का मतलब है कि अगर एक organization future में उसके plans हैं कि हाँ बही मुझे एक अलग building बनानी है या फिर मुझे एक अलग branch खोलनी है या फिर इस तरीके की कोई चीज है तो अपने business को अगर expand करना चारा है grow करना चारा है तो फिर उसको उस time पर जादा retain डरने की जरूद पड़ेगी जादा पैसे की जरूद पड़ेगी जो उसको retain डरनेंग से मिलेगा वो पैसा तो अगर उसकी growth opportunity अच्छी है वो grow एक organization आगे future में grow करने का plan बना रही है तो फिर वो dividend का जो rate है वो कम रखेगी और retain डरनेंग जादा रखेगी लेकिन अगर कोई organization ऐसी है जिसका future में जादा grow करने का plan नहीं है तो फिर ऐसा नहीं है फिर वो जादर dividend दे सकती है वो जादर retain डरनेंग नहीं रखेगी तो जो growing organization होती है जो already developed organization होती है वो high rate of dividend रखती है और जो growing organization होती है तो उनको तो expand करना होता है future में इसलिए वो retain डरनेंग जादर रखे dividend low देती है then stability of dividend stability of dividend का मतलब है कि आपने अभी तक पता है ऐसा कर रहे थे आप high दीजिए low दीजिए, कैसा दीजिए इस तरीके से चल रहा था कि भाई कभी जादा आ गया तो जादे दे दिया कम आया गया तो कम दिया कुछ नहीं आया तो कुछ नहीं दिया तो ये ना stability अगर stability रहेगी ना आपके dividend में तो बहुत अच्छा रहेगा यानि कि आप एक amount fix कर दीजिए कि इतना तो आपको महीने का मिलेगा ही मिलेगा ठीक है तो ये policies होती है कुछ जिनके तरू हम ये decide करते हैं कि किस तरह से हम stable रखें dividend को तो first is constant dividend per share यानि कि per share पे आप कुछ ratio कुछ percentage fix कर दीजिए क्या आपका suppose अगर 100 रुपे का share है तो उस पर 10% मिलेगा यानि 10 रुपे तो एक share पे यानि कि आपके 100 रुपे के एक share पे आपको 10% का dividend मिलेगा ठीक है ये पकी बात है आपको मिलना ही मिलना है इतना तो per share के सापसे आपने dividend fix कर दिया फिर next is constant payout ratio इसमें क्या होता है इसमें आपने per share के सापसे dividend का percentage fix करी ती और इसमें आपने profit के सापसे dividend की percentage fix करी यानि कि जितना profit जिसे आपने इतना इस साल इतना profit कमाया तो उसका 10% दे दिया, ठीक है, एक लाग कमाया तो उसका 10% दे दिया, एक करोड कमाया तो उसका 10% दे दिया, मतलब ऐसे करके company जो है, डिकलेयर कर देती है, कि मैं profit का इतना percent दूँगी, then constant dividend per share and extra dividend, तो ये इन दोनों का mixture होता है, कि constant dividend per share को लोग पहले से डिकलेयर कर देते हैं, कि एक share पे इतना dividend मिलेगा, और अगर profit हो जाता है, तो profit से भी कुछ extra dividend आपको मिलेगा, जिसको आप interim dividend के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, तो ये हो गया, next है हमारा preference of shareholders, preference of shareholders का मतलब है, कि shareholders की आपकी क्या preference है, आपके shareholders चाहते क्या हैं, आप उसको ignore नहीं कर सकते हो, आप अपने हिसाब से तो चल रहे हो, लेकिन आपको अपने shareholders की preference को भी consider करना पड़ेगा, जैसे कि आपके अगर retired shareholders हैं, suppose करिए कि आपके जो retired shareholders हैं, तो वो लोग का क्या होता है, कि वो लोग की कोई income तो होती नहीं है, वो लोग retired है, ठीक है, तो वो यह चाहते हैं, कि जहां मैंने invest करा है, वहाँ से कम से कम मुझे regular payment आता रहे, आता रहे, आता रहे, तो high amount of dividend आता रहे, और regular आता रहे, ठीक है, तो वो लोग इस चीज के लिए राजी नहीं होता है, कि इस साल दो और इस साल अगली साल नहीं दो, इस साल प्रॉफिट हुआ तो दो, अगली साल नहीं हुआ तो मत दो, इस तरीके से वो राजी नहीं होता है, उनको regular dividend चाहिए होता है, और उनको high rate of dividend चाहिए होता है, तो य retired वालों की preference हो गई जैसे कि suppose इनको 10 ये लोग ने 10 रुपे invest करे थे तो 10 रुपे पे annual dividend मिल रहा है 10% का यानि कि 1 रुपे का ठीक है एक रुपे का ये लोग को annual dividend मिल रहा है ठीक है तो ये चाहते हैं कि हर साल एक रुपे आते रहें लेकिन हर साल आते रहें ठीक है रुके ना क्योंकि हमारी कई और से इंकम नहीं है तो हमारे ये क्याई सहा रहा है उसी तरीके से middle class लोग होते हैं middle class लोग क्या चाहते हैं कि हाँ हमारी regular income आती रहे आती रहे आती रहे वहीं पर on the contrary young लोग जो होते हैं वो ज़्यादा risk लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं वो ये चाहते हैं कि we are ready to take the risk लेकिन हमें capital gain चाहिए हमें regular income नहीं चाहिए इस साल हमें आप नहीं दे रहे हो आप मत दो कम दे रहे हो कम दो कोई बात नहीं लेकिन उनने capital gain चाहिए किस तरीके से capital gain चाहिए कि suppose उन्होंने 10 का वो लिया 10 का share लिया उन्होंने और वो ये चाहते हैं कि भई वो अपने dividend को sacrifice करने को तयार होते हैं तो वो ये company से कहते हैं कि ठीक है आपका इस साल profit नहीं हुआ तो मत करिये कोई बात नहीं आप मुझे मत दीजे इस साल dividend लेकिन आप इतना grow करिये grow करिये वो ये चाहते हैं company इतनी grow हो जाए कि अगली साल उसका share बीस का हो जाए उनका ये वो ये चाहते हैं तो अगली साल जब उस share को बेचेंगे तो उनको direct 10 रुपे का capital gain होगा या नहीं होगा वहीं पर ये जो retired वाले लोग थे ये कहीं 10 साल में जाकर ये 10 रुपे कमा पाएंगे दस साल में जाकर ये 10 रुपे कमा पाएंगे वहीं इसने तो अगली साल में ही कमा लिया तो जो retired और middle class लोग जो होते हैं वो ये चाहते हैं कि हमें regular income आती रहे ठीक है वहीं पर जो young और rich people होते हैं उनको regular income से इतना मतलब नहीं होता है वो आज का अपने dividend sacrifice करने को राजी होते हैं लेकिन उनने capital gain चाहिए होता है ये होता है इसमें तो अगर आपकी जो shareholders हैं वो retired ये middle class लोग हैं तो आप high rate of dividend रखे क्योंकि वो उसी से satisfy होंगे उनके वाई preference है और अगर आपके rich और young लोग ज्यादा हैं आपके shareholders में तो फिर आप low rate of dividend रख सकते हैं then next is taxation policy taxation policy में क्या होता है कि आपको tax देना पड़ता है एक company हुआ आपको तो tax देना पड़ेगा तो आपको tax ना dividend पे भी देना पड़ता है जैसे कि आपने dividend दिया तो वो आपके लिए क्या है आप ये कहोगे कि मेरे लिए तो expense है सही बात है आप ये कहोगे मेरे लिए तो expense ह लेकिन सरकार को आपने क्या बताया था कि Shares क्या होते है Owners Fund आप क्या दे रहें Shareholders को? Ownership Right है ना? तो जो Shareholder हो गए वो आपके Company के मालिक तो हो गए तो अगर आप मालिकों को दोगे तो वो आपके Company के अंदर-अंदर ही तो रहा तो ये माना जाता है कि Shareholders की Income जो होगी वो Company की Income होगी तो वो Company का Expense नहीं माना जाता है Shareholders की जो Dividend होता है वो Company की Income ही मानी जाती है इसलिए आपको उस पे वो देना पड़ता है Tax देना पड़ता है as a Company Shareholder उस पे Tax नहीं देगा Company उस पे Tax देगी यह हमने 11th Class में Disadvantages में भी आपने पड़ा होगा कि Preference Share का यह Disadvantage है कि Preference Share को जो Dividend जाता है होता तो वो Expense है लेकिन Government की नजर में वो उसको Income की तरह देखते हैं और उस पे Tax लगाते हैं तो हमने खर्चा भी किया फिर हम उस पे Tax भी दे रहे हैं तो यह वाली चीज होती है लेकिन आपको करना पड़ता है आपको इस पे Tax देना पड़ता है ठीक है तो Taxation Policy क्या है अगर आपके Tax Rate जो है वो बहुत जादा High है तो फिर आप उतना Dividend नहीं दोगे आप कम ही Dividend दोगे लेकिन अगर आपके Tax, अगर जो Government की Taxation Policy है वो लो है उसका Rate जो है वो कम है तो फिर आप जादा Dividend दे सकते हो Next is Access to Capital Market Consideration Access to Capital Market Consideration का मतलब है कि एक Company जो है वो Retained Learning से Fund अरेंज कर सकती है या फिर वो कर सकती है Shares इशू करके Shares और Debentures इशू करके अगर वो यह चाहे कि मैं Share और Debenture इसू करूँ तो कमपनी की अच 손 T आप इस वाले Option को चूह करीए कि आपके Shares और Debentures जो है वो बग जाए और फिर आप इस पे high rate of interest रख सकते हो ठीक है रेटेंड अर्निंग उतनी ना करके आप इससे fund arrange कर सकते हो तो आप इस पे high rate of interest रखिए ताकि जादे जादे लोग अट्राक्ट हो ठीक है कि जो पिछली साल मैंने कमाया था उससे मैं दे देता हूं लेकिन companies act ये कहता है कि आप इस साल के से ही दे सकते हो अगर आप पिछली साल के profit से dividend दे रहे हो तो पहले आपको depreciation deduct करना पड़ेगा अगर depreciation deduct करके कुछ बचता है तो बहुत अच्छी बाते आप dividend दे दो लेकिन अ company के अपनी भी एक policy होती है company के अपनी policy है कि cash का अगर inflow अच्छा हो रहा है अगर आपके organization में सब कुछ earning बढ़िया हो रही है तो आप दे दो dividends जादा कोई दिक्कत नहीं है then contractual constraints contractual constraints में यह है कि आपने अगर already loan लिया हुआ है suppose अगर आपने already loan लिया हुआ है तो पहले से आपके कुछ commitment से आपको वहाँ पर interest देना है तो अगर आपका regularly वहाँ पर interest जाता है तो आप shareholders को इतना dividend नहीं दे पाओगे एक और example आप इसमें ले सकते हो कि suppose आपका कोई आपने किसी financial institution से अगर loan लिया हुआ है तो financial institution वालों ने आपकी company पर restriction लगा रखा है कि आपकी company पर restriction है कि आप कि इसी को इतने से जाधा dividend नहीं दे सकते हो तो फिर आपको उनकी बात माननी पड़ती है क्योंकि वो आपके lenders होते हैं उनका right हो जाता है ठीक है then stock market reaction stock market reaction का मतलब है कि अगर आपको stock market को attract करना है अगर आपको shareholders or debenture holders को attract करना है आपकी company में आएं वो खरीदें तो उसके अपरेटर नहीं करना चाहते हो तो बहुत अच्छी वात है आपको कोई जरूरत नहीं high rate of dividend रखने की तो हमने तीनो टाइप के decisions पढ़ लिए financing decision, investing decision और dividend decision तो ये complete हो चुका है ये topic हमारा I hope आपको समझ आया होगा आप साथ के साथ इसके notes बनाते चलें, friends को share करना बिलकुल न भूलें, channel को subscribe जरूर कर दें, मिलते हैं आप से अगले lecture में, thanks for watching